हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए बच्चों, अपने जो चल रहा था फिजिक्स का चैप्टर नंबर 10 और जिसका नाम है अल्टरनेटिंग करंट यानी प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है। तो आज अपने इसका पार्ट नंबर फाइव करने जा रहे हैं, पाँच नंबर पार्ट। तो इसमें जो अपना आज का टॉपिक है, जो अपने कर रहे थे, बिल्कुल वैसा ही टॉपिक आज अपना है कि शुद्ध धारितीय परिपथ सर्किट कंटेंट से प्योर कैपेसिटर, यानी कि अपने दो टॉपिक इसके कर चुके हैं, एक रेजिस्टेंस वाला और दूसरा टॉपिक है वो अपने इसका कर चुके हैं इंडक्टेंस वाला, मतलब कि जो कॉयल है वो वाला, ठीक है। और आज अपने जो इसका करेंगे टॉपिक वो है कि जब अपने जो सर्किट एसी सर्किट है इसमें क्या हो, एक कैपेसिटर लगा हुआ हो, मतलब ओनली कैपेसिटर ही लगा हो, तो तब आपका क्या है, जो अपने सात आठ चीजें निकालते हैं वो सारी चीजें इसके लिए निकालेंगे। तो सबसे पहले <clears throat> आता है परिपथ चित्र सर्किट डायग्राम। तो सर्किट डायग्राम आप, आपको पता ही है, सर्किट डायग्राम है, एसी सोर्स है, ये सी यानी कैपेसिटर यहाँ पर लगा दिया, और इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है, मतलब एसी सोर्स की या एसी स्रोत की जो वोल्टता है वो वी है, और इसके अक्रॉस क्या है, वी सी है। कैपेसिटर के अक्रॉस यानी कैपेसिटर के यानी जो संधारित्र है उसके दोनों तरफ वोल्टेज कितनी है, वी सी है। तो इसकी समीकरण है, इसकी इक्वेशन तो अपने यहाँ पर जानते ही हैं, अपने पहले भी पढ़ चुके हैं कि जो V है वो यहाँ पर वी सी के बराबर ही होगा, क्योंकि कैपेसिटर डायरेक्ट कनेक्ट है। तो उसकी इक्वेशन अपने लिखते हैं V M sine omega T, ठीक है, यही लिखते हैं इक्वेशन और यही आपको लिखनी है हमेशा। तो ये आ गई अपने पास इक्वेशन। अब तीसरे नंबर पर जो इसकी इक्वेशन आती है वो किसकी आती है, इक्वेशन ऑफ करंट, धारा का समीकरण। तो तीसरा पॉइंट है धारा का समीकरण, इक्वेशन ऑफ करंट। तो करंट अब कैपेसिटर में कैसे निकालेंगे, जो करंट फ्लो हो रहा है, जो इसमें करंट प्रवाहित हो रहा है, उसकी वैल्यू अपने कैसे निकालेंगे। तो आप देखो <clears throat> कैपेसिटर के लिए अपने जानते हैं कि वोल्टेज से करंट निकालना होता है, तो कैपेसिटर के लिए वोल्टेज और करंट में डायरेक्ट कोई रिलेशन नहीं है, मतलब वोल्टता और धारा में संधारित्र के लिए कोई भी सीधा संबंध नहीं है। तो अपने यहाँ पर क्या करेंगे, अपने को पता है आवेश और वोल्टता के बीच है, यानी चार्ज और वोल्टेज के बीच ये रिलेशन है। तो we know that, we know that हम जानते हैं फॉर ए कैपेसिटर, एक संधारित्र के लिए क्या होता है, Q बराबर CV होता है। Q बराबर क्या होता है, CV होता है। तो अगर मैं यहाँ पर V की वैल्यू निकालूं तो वो आ जाएगी Q अपॉन में C।
ठीक है, और इस V की वैल्यू या इसको VC भी आप लिख सकते हो, अगर आप यहाँ पर VC लिखना चाहो, क्योंकि जो कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज है यहाँ पर वो क्या है, VC है, तो VC is equal to Q upon C। तो अब आप इस इक्वेशन फर्स्ट से क्या करो, यहाँ पर VC की वैल्यू रख दो। तो अपने यहाँ पर क्या करते हैं, इक्वेशन फर्स्ट से वैल्यू पुट कर देते हैं। तो V M sine omega T is equal to Q upon में C, ठीक है। या इसको देखो क्या है, मैं मल्टीप्लाई करके लिख देता हूँ, Q बराबर जो आ जाएगा C V M sine omega T. अब Q से अपने को धारा निकालनी है, करंट निकालना है, या मतलब चार्ज से करंट निकालना, आवेश से धारा निकालनी है, तो अपने यहाँ पर क्या करेंगे कि इसका दोनों साइड क्या करेंगे, t के रिस्पेक्ट अवकलन कर देंगे, मतलब डिफरेंशिएशन कर देंगे। तो इधर भी अवकलन कर दिया और इधर भी आपने क्या किया, अवकलन इसका कर दिया, तो ये आ गया। अब इसमें ये वाली चीजें कांस्टेंट है, C और वी एम कांस्टेंट है, साइन ओमेगा टी का अवकलन होगा यहाँ पर। तो देखो क्या आ जाएगा, जो I is equal to, क्योंकि ये I बन गया, क्योंकि D Q upon D T को अपने I लिखते हैं सी वी एम, ठीक है, और साइन ओमेगा टी का अवकलन होता है कोस ओमेगा टी, मतलब डिफरेंशिएशन इसका, और पहले साइन का होता है फिर ओमेगा टी का होगा, तो ओमेगा टी का जब होगा तो उसका क्या आ जाएगा, ओमेगा यहाँ पर पहले आ जाएगा। तो देखो डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन मतलब अवकलन और समाकलन में यही डिफरेंस है कि जब आप इसका समाकलन करते थे मतलब इंटीग्रेशन करते थे तो तब ये ओमेगा अपॉन में आता था, लेकिन क्या है यहाँ पर मल्टीप्लाई में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप मैं I की वैल्यू लिखूँ तो I is equal to C V M omega cos omega T. समझ आई बात? इसको थोड़ा सा मैं अरेंज कर देता हूँ, सेट कर देता हूँ। I is equal to, यहाँ पर इसको देखो मैं लिख रहा हूँ one upon C omega V M के अपॉन में, क्योंकि अपने यहाँ पर क्या है, इसको I am बनाना होता है, तो इसको क्या करता हूँ, ये C और ओमेगा है, इसको वन अपॉन ऐसे करके लिख दिया, क्योंकि जब आप सॉल्व करोगे तो ये C ओमेगा कहाँ ऊपर ही चला जाएगा, वही चीज बनेगी। तो थोड़ा सा इसको सेट करके लिखा, और इसको मैं लिख रहा हूँ sine pi by two plus omega T, क्योंकि आपको पता है कि साइन 90 प्लस थीटा यानी नब्बे नाइन्टी प्लस थीटा क्या होता है, कोस थीटा होता है। अब आप कहोगे कि सर यहाँ तो माइनस भी आ सकता था, बात आपकी सही है क्योंकि साइन 90 माइनस थीटा भी कोस थीटा होता है, लेकिन आप यहाँ पर एक चीज देखो, वो क्या चीज है कि ये अपने कैपेसिटर के लिए निकाल रहे हैं और वो इंडक्टेंस के लिए, और दोनों का ही जो बिहेवियर है, दोनों का व्यवहार है, वो विद्युत क्षेत्र मतलब कि इस एसी स्रोत के लिए अलग-अलग होता है। तो अपने यहाँ पर जो डेरिवेशन निकाला गया उसी के हिसाब से चलना है, आपको इसका रट्टा लगाना पड़ेगा यहाँ पर, और कोई रीजन नहीं है इसका। यहाँ पर आपको pi by two plus omega T करना पड़ेगा।
ठीक है, तो इसको थोड़ा सा अरेंज करके लिख रहा हूं मैं, I is equal to I M sine omega t plus pi by two, और पाई बाई टू प्लस में क्यों आया इसका आपको रट्टा ही लगाना पड़ेगा, ठीक है ना, इसको याद ही रखना पड़ेगा ऐसे कि ऐसे। और आप यहाँ पर लिखोगे वेयर, जहां अपने पास क्या है कि जो I am है वो यहाँ पर V M upon one upon C omega के इक्वल है, और जो क्वांटिटी यहाँ पर अपने पास आ रही है वन अपॉन सी ओमेगा, इसकी मात्रक व विमा, मात्रक व विमा यानी कि unit and dimension, unit and dimension किसकी इक्वल है? जब अपने इसकी यूनिट और डायमेंशन निकालते हैं तो वो रेजिस्टेंस की यूनिट और डायमेंशन की इक्वल आती है, मतलब प्रतिरोध के विमा और मात्रक की इक्वल आती है वन अपॉन सी ओमेगा। ठीक है, तो अब यहां पर अपने इसको जो नाम देते हैं वो यहां पर इसको नया नाम दे देते हैं, और अपना अगला टॉपिक वही है कि चौथे नंबर पर ये करंट की इक्वेशन आ गई, यहाँ पर करंट की इक्वेशन आ गई है ये। और पहले करंट की इक्वेशन समझ लो, फिर इसको अपने समझते हैं। करंट की इक्वेशन में देखो pi by two angle plus हो रहा है, मतलब यहाँ पर जो आपकी वोल्टेज है और जो आपका करंट है, वोल्टेज और करंट दोनों में करंट आगे चल रहा है पाई बाई टू एंगल से। करंट क्या चल रहा है, आगे चल रहा है, मतलब कि करंट, अ, क्या है, फॉरवर्ड है किसके, वोल्टेज के। वोल्टेज आपकी बैकवर्ड चल रही है, वो फॉरवर्ड चल रहा है। तो अब यहां पर आपका करंट आगे जा रहा है, तो इसका मतलब क्या है भी, करंट आगे चलने का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि यहां पर <clears throat> आप जब इसमें सबसे पहले करंट यानी फ्लो करवाओगे या चार्ज दोगे, इसको क्या करोगे, एसी स्रोत की सहायता से जब आप इसको पहले क्या करोगे, यहाँ पर, अ, करंट यहाँ पर दोगे और फिर उसके बाद में क्या आएगी, वोल्टेज आएगी, फिर उसके बाद में क्या आएगी, वोल्टेज आएगी आपके पास। ठीक है, तो मतलब ये कैपेसिटर पहले चार्ज ही होगा, फिर ये सर्किट को करंट देगा, मतलब सर्किट को, ए, क्या होगा, सर्किट को अपना यानी कि सर्किट में काम करने लगेगा ये वाला। तो सबसे पहले ये चार्ज लेगा, चार्ज मतलब पहले करंट फ्लो होगा इसमें, ये चार्ज होगा, चार्ज होने पर पोटेंशियल डिफरेंस आएगा और पोटेंशियल डिफरेंस आने पर क्या होगा, ये आगे अपना सर्किट में अगर करंट फ्लो करवाना चाहे तो वो होगा। तो आपको तो ये करंट और ये जो वोल्टेज इसके अक्रॉस, मतलब वोल्टता इसके, अ, दोनों तरफ जो स-, स्थापित हो रही है उसके बीच में रिलेशन निकालना है। तो इसमें आपको ये याद रखना है कि संधारित्र में जो <clears throat> ये क्या होता है, सबसे पहले हिंदी वाले सुन लो, संधारित्र में धारा जो होती है वो वोल्टता से पाई बाई टू कोण आगे होती है। आपको याद रखना है कि करंट क्या होता है, जो वोल्टेज से पाई बाई टू एंगल क्या होता है, फॉरवर्ड होता है। आपको हमेशा याद रखना है पूरे कैपेसिटर। अब बात आती है यहां पर इसकी, तो इसको अपने यहां पर नया नाम दे देते हैं, धारितीय प्रतिघात।
कैपेसिटिव रिएक्टेंस। ये है क्या? है रेजिस्टेंस ही है, ठीक है। मतलब ये रेजिस्टेंस कौन सा है? जो आपका ये कैपेसिटर जनरेट कर रहा है। मतलब जब आप इसमें एसी करंट फ्लो करवाओगे, एसी सोर्स से इसको जोड़ोगे, तो जो इस कैपेसिटर का रेजिस्टेंस होगा उसको ही अपने क्या बोल देते हैं, धारितीय प्रतिघात, कैपेसिटिव रिएक्टेंस उसको कह देते हैं बच्चों। तो इसकी वैल्यू जो होती है वो यहाँ पर अपने पास X L is equal to, sorry X L नहीं, यहाँ पर एक्स सी आएगा। कल अपने पढ़ा था प्रेरणिक प्रतिघात मतलब इंडक्टिव रिएक्टेंस, और ये कैपेसिटिव रिएक्टेंस है, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर इसको अपने अगर फ्रिक्वेंसी की फॉर्म में लिखना चाहें तो टू पाई एफ, ओमेगा की जगह टू पाई एफ और सी, क्योंकि यहाँ पर आप लिख सकते हो कि omega is equal to two pi F होता है, ठीक है, ये ओमेगा का फॉर्मूला होता है। तो अब यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ एक चीज की, वो क्या है कि जो अपने सोलहवें चैप्टर में भी पढ़ा था, क्या आया था सोलहवें चैप्टर में कि <clears throat> अगर आपको पता है जो डीसी करंट होता है, डीसी करंट की जो फ्रिक्वेंसी है वो ज़ीरो होती है, ठीक है, और एसी करंट जो होता है, एसी की फ्रिक्वेंसी कुछ ना कुछ होती है, यहाँ पर उसकी कोई ना कोई वैल्यू होती है, फिक्स वैल्यू होती है, समझ आई। तो अब जब डीसी के लिए फ्रिक्वेंसी ज़ीरो है, मतलब आवृत्ति का मान ज़ीरो है डीसी करंट के लिए, तो एक्स सी इसके लिए क्या हो जाएगा, वन अपॉन एफ की जगह ज़ीरो रखोगे तो ये हो जाएगा इनफाइनाइट। तो एक्स सी डीसी करंट के लिए ज़ीरो इनफाइनाइट होता है, लेकिन एसी के लिए कुछ ना कुछ वन अपॉन कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी, और यहाँ पर भी कोई ना कोई वैल्यू अपने पास एक लिमिटेड वैल्यू आएगी। तो मतलब कि ये डीसी को तो क्या कर देता है, कैपेसिटर स्टॉप कर देता है, और एसी को क्या करता है, इजी पाथ यहाँ पर प्रोवाइड करता है, मतलब आसान पथ प्रदान करता है, आसान पथ, और ये क्या कराएँगे, कहेंगे रोकता है। मतलब डीसी करंट को ये वाला जो कैपेसिटर है ये अपने में से फ्लो नहीं होने देगा, एसी करंट क्या होता है, इसमें से फ्लो होता है इजीली, समझिए, क्योंकि एसी की कुछ ना कुछ फ्रिक्वेंसी होती है, मतलब उसकी आवृत्ति होती है, और इसमें जब आप वैल्यू पुट करोगे तो मैथमेटिकली आप देख रहे हो कि ये डीसी को तो रोकता है और एसी को क्या करता है, अपने आप में से जाने देता है। तो ये आपको बात यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। चार चीजें हो गई हैं यहाँ पर। अब पांचवी चीज जो आती है इसमें वो आता है <clears throat> कलांतर यानी फेज डिफरेंस। तो फेज डिफरेंस मतलब पाँचवें नंबर पर आता है कलांतर। तो कलांतर अगर फेज डिफरेंस की बात करते हो तो यहाँ फेज डिफरेंस आपको दिख ही रहा है।
फ़ेज़ डिफरेंस। तो मैंने आपको कहा था वोल्टेज में से फाई से इसको शो करते हैं, omega T minus omega T minus pi by two, तो माइनस पाई बाई टू यहाँ पर फ़ेज़ डिफरेंस। और एंगल को अपने वैसे माइनस जनरली नहीं लेते तो पाई बाई टू ही अपने इसको बोल देते हैं, क्योंकि है तो पाई बाई टू ही, माइनस पाई बाई टू अपने को ये बता रहा है कि करंट अपना आगे है और क्या है, वोल्टेज पीछे है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो <clears throat> समझ में आ रहा होगा मुझे उम्मीद है आपके सब कुछ। अब आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पर, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इसको मैं रफ कर देता हूं अभी। तो अब नेक्स्ट देखो बच्चों, जो इसका आता है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, मतलब ग्राफ में इसको कैसे शो करेंगे। तो आप देखो वोल्टेज की जो इक्वेशन थी वो V M sine omega T की इक्वल थी, और आई की जो इक्वेशन थी वो I M sine omega T plus phi के इक्वल थी, ठीक है, इस तरीके से थी। तो वोल्टता का तो वोल्टेज का तो जो ग्राफ है वो सेम ही बनेगा, मतलब कि आपको यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा इसको और इस तरीके से ये बनेगा, ठीक है। जो ये वाली वैल्यू हो जाएगी ये आपको पता ही है क्या लिखते हो आप, वी एम लिखते हो, ठीक है, ये वाली वी एम हो जाती है और ये इधर माइनस वी एम हो जाती है, माइनस वी एम आप इसको लिखते हो। अब जो देखो करंट का जो ग्राफ आता है वो कैसे आएगा, तो करंट का जो ग्राफ है अब आपको पाई बाई टू एंगल आगे चलाना है। तो पाई बाई टू एंगल मतलब कि मैंने आपको कल बताया भी था, ये पाई बाई टू एंगल इसको मानते हैं अपने, और ये वाला एंगल मानते हैं अपने पाई, फिर उसके बाद थ्री पाई बाई टू, फिर टू पाई, ऐसे एंगल मानते हैं इसको, ठीक है। तो एंगल की फॉर्म में तो अब आपको पाई बाई टू एंगल आगे चलाना है ग्राफ, तो मतलब कि पाई बाई टू पर आप वैल्यू देखो कितनी है करंट की, मतलब पाई बाई टू वैल्यू पर, पाई बाई टू एंगल पर जो करंट है वो मैक्सिमम होगा, ठीक है, मैक्सिमम होगा। तो आपका जो ग्राफ है करंट का वो यहाँ से स्टार्ट होगा। अब एक चीज यहाँ पर करंट वाला बड़ा होगा या वोल्टेज वाला, मतलब कि वीएम बड़ा है या आईएम बड़ा है। <coughs> तो आप देखो यहाँ पर कि जो आपने यहाँ पर I am लिखा था वो आपने लिखा था वीएम और अपॉन में वन अपॉन ओमेगा सी, मतलब कि जो आपके पास ये क्या है, डिवाइड हो रहा है, लेकिन एक्चुअल में ये डिवाइड नहीं था बच्चों। एक्चुअल में क्या था ये, एक्चुअल में ये सी और ओमेगा क्या थे इसके साथ मल्टीप्लाई में थे, क्या थे, मल्टीप्लाई में थे। तो एक्चुअल में यहाँ पर जो करंट वाला है वो थोड़ा सा इससे क्या आएगा, बड़ी वैल्यू आएगी ग्राफ की। तो आपको जो करंट वाला है वो थोड़ा सा इससे ऊपर स्टार्ट करना है और उसको बनाना कैसे है, ऐसे बनाना होगा, थोड़ा सा इसको ऐसे करते हुए, यानी इससे वैल्यू ज़्यादा दिखाते हुए और ऐसे करके आपको बनाना होगा। ये यहाँ पर करंट की कौन सी वैल्यू हो जाएगी, I am value हो जाएगी, और इधर क्या हो जाएगी आपके पास, ऐसे जब इसको मिलाओगे, मतलब ये इसकी सीध में आना था तो आप इसको थोड़ा सा सेट कर लेना इस तरीके से। ये वाला करंट वाला क्या बनेगा, ये आई का ग्राफ है और ये क्या है, वी वाला ग्राफ है। पाई बाई टू एंगल जब आग, आगे चलाना होता है आपको ग्राफ को, तो मतलब कि आपको यहाँ से स्टार्ट करना होता है, जो इसकी यानी कि जो आपके पास वोल्टेज की maximum value pi by two angle पर आ रही है, वो अब करंट की क्या आ रही है, यहीं पर ही आ रही है। तो यहाँ पर आपका जो करंट वाला ग्राफ है वो आपका इस तरीके से चलेगा बच्चों, ठीक है ना। तो मुझे उम्मीद आपको समझ आ रहा होगा। और ये करंट और इसके हो गए ग्राफ। फिर सातवें नंबर पर जो इसका आता है वो आता है फेजर आरेख, मतलब फेजर डायग्राम, ठीक है। सातवें नंबर पर इसका क्या आता है, फेजर आरेख, मतलब फेजर डायग्राम। तो फेजर डायग्राम इसका कैसे बनाएंगे, तो फेजर डायग्राम बनाना मैंने आपको बताया ही हुआ है, और आपको इस तरीके से बनाने हैं जैसे आप एक्स और वाई एक्सिस बनाते हो, ठीक है। और यहाँ पर आप क्या बना देते हो, ये वी एम बना देते हो, और यहाँ इसका जो प्रोजेक्शन बनता है वो V is equal to V M sine omega T बनता है, और जो इसका ये वाला एंगल ये ओमेगा टी। वोल्टेज वाला तो आपको ऐसे ही बनाना है। अब बात आती है करंट की। अब करंट क्या है, इस वोल्टेज से पाई बाई टू एंगल आगे आए। यहाँ पर जो इक्वेशन है करंट की, यहाँ पर फाई की जगह यहाँ पर क्या है आपके पास पाई बाई टू एंगल आ रहा है, तो मतलब करंट आपको आगे लेके जाना। और ये जो ग्राफ है मतलब आगे इसको कैसे लेके जाते हो एंगल को, इस साइड लेके जाते हो। कल अपने करंट पीछे बनाया था यहाँ पर इस, इस प्रकार करके। अब करंट आपका क्या बनेगा इस साइड, और कितना, इस ओमेगा टी से 90 डिग्री के एंगल पर यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा आपके पास, यहाँ पर करंट की वैल्यू आ जाएगी, ये I am है करंट की वैल्यू, और ये इसका प्रोजेक्शन आ जाएगा, और ये वाला जो करंट वाला एंगल होगा टोटल, ये क्या आ जाएगा, omega T plus pi by two angle हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या आ जाएगी यहाँ पर, I is equal to I M sine omega T की वैल्यू आ जाएगी। समझ आई बात? तो ये इसका क्या आ गया, फेजर डायग्राम आ गया, फेजर आरेख आपके पास इसका आ चुका है।
इतनी बात समझ में आ गई बच्चों। ये करंट वाला ऊपर क्यों बनाया है? क्योंकि यहाँ पर वैसे तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि I M is equal to V M upon one upon omega C है, अपॉन में कुछ आ रहा है, लेकिन ये फिर से अपॉन में है, मतलब कि ये सी और ओमेगा यहाँ पर मल्टीप्लाई होंगे और दोनों की वैल्यू पॉजिटिव है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, इंक्रीज होगी, ये अपने को पता ही है। समझ आई बात? तो इस कारण क्या है, करंट अपने ऐसे बनाते हैं, तो इस तरीके से बनेगा। अब लास्ट में जो इसका टॉपिक आता है वो आता है पावर का ग्राफ, ठीक है। तो पावर का ग्राफ मतलब कि इसकी शक्ति या पावर। तो पावर वोल्टेज और करंट का क्या होती है, मल्टीप्लाई ही होती है, ठीक है। तो पावर का ग्राफ बनाने के लिए अपने यहाँ पर क्या करेंगे, आपको पता ही है जो करते हैं अपने, यहाँ पर मैं इसी ग्राफ में बना देता हूँ, इसी में इसको डिवाइड कर लो यहाँ पर ऐसे, ऐसे लाइनें लगा लो यहाँ पर टी बाई फोर के बाद, ठीक है, ऐसे, फिर उसके बाद एक लाइन आ जाएगी ऐसे, और फिर एक लाइन यहाँ पर ऐसे आ जाएगी। समझ आई बात? अब देखो कैसे कि अगर मैं यहाँ पर फर्स्ट पार्ट में देखता हूँ, इतने पार्ट में जीरो से लेके टी बाई फोर टाइम तक देखता हूँ, तो यहाँ पर दोनों ही पॉजिटिव हैं, क्योंकि पावर आपको पता है P is equal to V into I होता है, और V और I दोनों ही पॉजिटिव हैं, तो पावर पॉजिटिव आएगी और दोनों के मल्टीप्लाई की इक्वल आएगी, तो इस कारण पावर वाला ग्राफ यहाँ पर ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा। लेकिन कल आपने जो स्टार्ट किया था वो आपका नीचे से स्टार्ट हो रहा था, ठीक है। फिर उसके बाद इस, इसमें क्या है, इतने पार्ट में टी बाई फोर से टी बाई टू टाइम तक यहाँ पर जो आपके पास वोल्टेज पॉजिटिव है, करंट नेगेटिव है, तो नेगेटिव जाएगी, लेकिन पावर मल्टीप्लाई होती है तो इस प्रकार आ जाएगी। फिर इसमें फिर दोनों नेगेटिव है तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या आ जाएगा, पॉजिटिव होता है, तो पावर की वैल्यू फिर से ऐसे पॉजिटिव आ जाएगी, और फिर लास्ट में क्या आ जाएगी ऐसे आपके पास नेगेटिव, क्योंकि अब करंट पॉजिटिव हो गया, वोल्टेज क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो उम्मीद आपको पावर वाला ग्राफ भी समझ आ गया होगा कैसे बनाया हुआ है। तो पावर दोनों के मल्टीप्लाई की इक्वल होती है, आपको चार पार्ट में इसको डिवाइड कर लेना है, एक दो तीन और चार पार्ट में, और फिर पावर वाला ग्राफ बनाना है आपको। तो यहाँ पर एक चीज मैं आपको ये समझा दूँ कि जो पावर वाले ग्राफ बुक में दिए हुए हैं, ठीक है ना, बुक में पावर वाले ग्राफ दिए हुए हैं, बुक में थोड़े से अलग दिए हुए हैं इससे। जैसे आपने कल जो किया था, मान लो कल वाला टॉपिक की बात करता हूँ, उसमें आपने वोल्टेज तो ऐसे बना दी थी और करंट को यहाँ से स्टार्ट किया था ऐसे, ठीक है, करंट आपने ऐसे चलाया था ये करंट, लेकिन बुक में पता है क्या कर रखा है, बुक में वोल्टेज को उन्होंने पहले ही स्टार्ट कर दिया, क्योंकि आपको पता है कि इंडक्टेंस के लिए वोल्टेज जो होती है पाई बाई टू एंगल क्या होती है, यहाँ पर आगे चलती है, करंट पीछे चलता है वहां पर। तो वहां पर उन्होंने वोल्टेज वाला यहाँ से ऐसे ना स्टार्ट करके उसको क्या कर दिया, पहले ही आगे चला दिया, मतलब वोल्टेज को उन्होंने ऐसे स्टार्ट कर दिया जैसे आपने आज इसको करंट को स्टार्ट किया था, और करंट को उन्होंने जीरो से स्टार्ट कर दिया ऐसे, तो फिर उन्होंने मिक्स करके ग्राफ बनाया इसका। तो आपको उसमें कंफ्यूज नहीं होना, जो ग्राफ मैंने आपको ये वाले बनवाए हैं ये आसान पड़ते हैं, क्योंकि उसमें बंदा डबल कंफ्यूज हो जाता है कि ऊपर तो अपने वोल्टेज और करंट के सर ये वाले ग्राफ बनाए थे, अब और नीचे अपने क्या है अलग बना रहे हैं ग्राफ, तो अब ये कैसे हो गया। तो आपको इसी तरीके से याद रखनी है। ये ग्राफ बिल्कुल सही है, इनको कोई गलत नहीं कह सकता, बिल्कुल आपको उम्मीद के साथ, यानी इस उम्मीद के साथ इसको पढ़ो कि ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये अपना आज का टॉपिक था और मुझे उम्मीद आपको समझ आ गया होगा। अब ये तीनों टॉपिक आगे वाले तीनों टॉपिक का बेस है। अगर आपको ये तीन टॉपिक आएँगे फिर ही आपके आगे वाले तीन टॉपिक होंगे। तो वो तीन टॉपिक समझने के लिए इनको रिवीजन कर लो, इनको अच्छे तरीके से याद कर लो, कॉपी में लिख लिख के देख लो, देख लो कि किसमें वोल्टेज आगे होती है, करंट पीछे होता है, फेजर डायग्राम याद कर लो, इसके सारी चीजें काम आएँगी आगे। आगे जो तीन टॉपिक हैं, एक पहले नंबर पर है आरसी सर्किट, ठीक है, दूसरे नंबर पर अपने पास है एल आर सर्किट है, और तीसरे नंबर पर है एल सी आर सर्किट। तो इन तीनों में आपके सारी ये चीजें आर और सी, मतलब आर में क्या होता है, सी में क्या होता है, किसमें वोल्टेज कितनी होती है, कितना फेज डिफरेंस होता है, क्या ग्राफ बनता है इसका, तो वो सारी चीजें आपको इसमें आनी चाहिए अगर आपको ये आगे तीन टॉपिक समझने हैं। तो ये तीनों टॉपिक बेस थे, इसी कारण मैंने इस पर टाइम लगाया है, एक एक दिन में आपको एक एक टॉपिक करवाया था। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक इसको आप रिवाइज करते रहो, तैयार करो इसको। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।